हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग The Sun यानी सूरज के बारे में टेन लाइंस लिखने जा रहे हैं, वो भी Translation के माध्यम से। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज का पहला सेंटेंस है, सूरज एक बहुत बड़ा आग का गोला है। सूरज एक बहुत बड़ा आग का गोला है। तो सूरज यानी कि the sun, the sun is a very big, गोला का बॉल लिखेंगे, बॉल और का के लिए ऑफ यूज करेंगे, ball of fire. The sun is a very big ball of fire. एक चीज़ आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आग का गोला यानी कि आग है, उसके बाद का है, उसके बाद गोला है। लेकिन इंग्लिश में पहले गोला का है, यानी कि पहले गोला लिखे हैं बॉल, उसके बाद का का ऑफ और उसके बाद फिर आग का फायर, यानी आग का गोला। तो यहाँ पर क्या होगा, ball of fire, fire of ball गलत हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, यह पृथ्वी से बहुत दूर है। यह पृथ्वी से बहुत दूर है। तो यह का इट लिखेंगे, इट के साथ इज लगा देंगे, इट इज फार अवे यानी बहुत दूर, पृथ्वी से, from the earth, it is far away from the earth. इसलिए यह छोटा दिखता है। इसलिए का क्या लिखेंगे, सो, यह का लिखेंगे इट, दिखना का लिखेंगे लुक, और it third person singular number है इसलिए एस लगा देंगे। So it looks very small. Next sentence है, यह बहुत गर्म है। तो ये बहुत ही सिंपल है, इट इज वेरी हॉट।
हम लोग इससे प्रकाश और गर्मी प्राप्त करते हैं। हम लोग इससे प्रकाश और गर्मी प्राप्त करते हैं। तो हम लोग का लिखेंगे वी, यह Simple Present Tense में है। प्राप्त करना का गेट आप लिख सकते हैं, we get, प्रकाश का लाइट लिखेंगे, लाइट एंड हीट, प्रकाश और गर्मी, और इससे का लिखेंगे from it. We get light and heat from it. Next sentence है, सूरज पूरब में उगता है। दोस्तों यह किस टेंस में है? जी हाँ, Simple Present Tense में है। सूरज का लिखेंगे The Sun. आसमान में जो भी दिखाई देता है उसमें द जरूर लग जाता है, या जो दुनिया में अकेला है। The Sun उगना का होता है राइज, और सूरज अकेला है तो एस लगा देंगे। The sun rises in the east. और जितना भी दिशा का नाम होता है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ईस्ट, वेस्ट और नॉर्थ और साउथ, उसमें द जरूर लगता है। ई वॉवेल है इसलिए दी पढ़ेंगे, दी ईस्ट। और जब पूरब में उगता है तो पश्चिम में डूबता है। यह पश्चिम में डूबता है। यहाँ पर हो जाएगा it sets in the west, it sets in the west. Next sentence है, हम सूरज को आकाश में चलते हुए देखते हैं। हम सूरज को आकाश में चलते हुए देखते हैं। वी सी, हम लोग देखते हैं The Sun, we see The Sun move, चलते हुए आसमान में, in the sky, we see The Sun move in the sky. लेकिन सूरज नहीं चलता है, लेकिन सूरज नहीं चलता है। लेकिन का लिखेंगे बट, बट The Sun, और यहाँ पर हो जाएगा डज नॉट, क्योंकि The Sun अकेला है, सिंगुलर नंबर है, इसलिए डज नॉट यूज करेंगे। But the sun does not move. और आज का आखिरी सेंटेंस है, पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है। पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है। तो पृथ्वी यानी the earth, the earth moves around the sun, the earth moves around the sun. उम्मीद करता हूं दोस्तों और विद्यार्थियों कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आसानी से आप टेन लाइंस लिख सकते हैं सन के बारे में। और ख़ासतौर से जो छोटे-छोटे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। और जो शुरू से इंग्लिश सीखना चाहते हैं, Translation के द्वारा इंग्लिश सीखना चाहते हैं और इंग्लिश सीखने में दिलचस्पी है, उसके लिए भी यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसी तरह से इंग्लिश सीखने के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा। All right dear students and friends, thanks for watching.